दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपके प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOVnews में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों
सट्टा बाजार ने किस पर लगाया दाव, किसे बना रहा प्रधानमंत्री? जी हां दोस्तों, देश में लोकसभा चुनाव के नतीजे आने के अब कुछ ही दिन बचा हुआ है और गुजरात में सट्टा बाजार काफी जोर पकड़ रहा है। गुजरात में पांच शहरों में बड़े पैमाने पर सट्टा खोला जा रहा है। इसमें से ऊंझा, महेराना, अहमदाबाद, राजकोट और सूरत शामिल है। आपको बता दें कि दिल्ली में प्रेस कॉन्फ्रेंस में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पिछले चुनाव के नतीजों को याद करते हुए कहा था कि सभी तरीके से सट्टा बाजार को धता बताते हुए चुनाव के नतीजे आए थे, जबकि बाजार ने दो दिन पहले ही सट्टा लगाने का काम शुरू कर दिया था। आपको बता दें कि सट्टा बाजार में गुजरात को लेकर के अलग अलग दाम चल रहे हैं। 21 सीटों के लिए 27 पैसे, 22 सीटों के लिए 60 पैसे का दाम चल रहा है। वहीं 23 सीटों के लिए एक पैसे का दाम चल रहा है। इसके अलावा 24 सीटों के लिए एक रुपया अस्सी पैसे के सामने दो रुपया बीस पैसे का दाम चल रहा है और गुजरात की 26 सीटों के लिए सात पैसों के सामने आठ रुपया पचास पैसा दाम चल रहा है। प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार को लेकर के बात करें तो सट्टा बाजार ने नरेंद्र मोदी के लिए चौदह पैसे चल रहा है, जबकि राहुल गांधी के प्रधानमंत्री बनने के लिए पांच रुपए का दाम चल रहा है। सट्टा बाजार ने जिस पर दाम कम होते हैं उसमें जीतने की संभावना उतनी ही ज्यादा होती है। गुजरात के अंदर के मुताबिक लोकसभा चुनाव को लेकर के अब तक 200 करोड़ से भी ज्यादा सट्टा लगा चुके हैं। हालांकि 2014 में चुनाव के सामने यह काफी कम है। एक बुकी के नाम पर बशर्ते यह शर्त बताया है कि गुजरात में 2014 के लोकसभा चुनाव के वक्त 500 करोड़ रुपए का सट्टा खेला गया था। दोस्तों अगली बड़ी खबर, exit poll 2019। भारत में एग्जिट पोल के शुरू होने, बैन लगने और फिर से शुरू होने की आखिर क्या वजह है? जी हां दोस्तों, भले ही एग्जिट पोल चुनाव के सिर्फ और सिर्फ राजनीतिक दलों की हार और जीत तक सीमित लगते हैं, पर शुरुआती दौर में इसका इस्तेमाल नहीं होता था, बल्कि ये पत्रकार विवादिता के विभिन्न मसलों पर जनता के नब्ज टटोलने के औजार भी हुए करते थे। एग्जिट पोल को शुरू में श्रेय देने का काम जॉर्ज लेपन और क्लाड रोबिन ने किया था। जॉर्ज लेवन और रोबिन की सरकार में कामकाज पर अमेरिकी लोगों की राय जानने की कोशिश की गई थी, जिसमें से पाया गया कि सैपोल और रिजल्ट में ज्यादा अंतर नहीं था। कमोवेश इस मामले पर लोगों की राय मिलती दिखी थी। यह तरीका काफी फेमस था, जिसे देखते हुए ब्रिटिश सरकार और फ्रांस ने भी इसे अपना लिया। इस तरीके से यह पहला एग्जिट पोल था जिसे ब्रिटेन और फ्रांस ने पहली बार 1937 से लेकर के 1938 में इसे अपनाया। उस समय चुनाव के नतीजे कमोवेश बिल्कुल सटीक निकलते थे।
जबकि मूल रूप से एग्जिट पोल शुरू होने का श्रेय नीदरलैंड के समाजशास्त्री मार्सेल वार्स को जाता है। मार्सेल वान ने 15 फरवरी उन्नीस सौ अड़सठ में पहली बार इसका इस्तेमाल डच विधानसभा चुनाव में किया था। मार्सेल पहले राजनीतिक में थे, लेकिन राजनीतिक छोड़कर के जनता के नब्ज टटोलने का काम करने में लग गए। नीदरलैंड में हुए चुनाव में उनका आकलन सही बैठा। हालांकि कुछ स्रोत अमेरिकी जनपद सर्वेक्षण को एग्जिट पोल का जनक माना जाता है। आपको बता दें कि भारत में एग्जिट पोल का खाका 1960 ईस्वी में खींचा गया। इसे centre for the study of development society csds ने तैयार किया था, लेकिन 80 के दशक के मध्य में उस वक्त चार्टर अकाउंटेंट के पत्रकार बने प्रणव राय ने मतदाताओं के नब्ज टटोलने की कोशिश की थी। यहीं से भारत में एग्जिट पोल की शुरुआत हुई। ऐसा माना जाता है कि शुरुआती दौर में जो एग्जिट पोल होते थे वे इंडिया टुडे मैगजीन में प्रमुख छपे होते थे। अब यह सिलसिला अभी भी जारी है। उन्नीस सौ छियानवे में लोकसभा चुनाव के एग्जिट पोल को नए आयाम दिया गया। दूरदर्शन में उन्नीस सौ छियानवे में csds को देश भर में एग्जिट पोल की अनुमति दे दी। csds के लिए एग्जिट पोल किसी भी दल को बहुमत मिलता नहीं दिख रहा था। इस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी सबसे बड़ी पार्टी उभर करके आई थी, लेकिन बहुमत हासिल नहीं कर पाई। नतीजा ये रहा, महज तेरह दिन में अटल सरकार गिर गई और इसके बाद एच डी देवगौड़ा और इंद्र कुमार गुजराल ने मिलकर के यूपीए की सरकार बनाई। इसके बाद उन्नीस में लोकसभा चुनाव में हुए एग्जिट पोल ज्यादातर समाचार चैनलों से प्रकाशित किए जाते हैं। इस चुनाव में चार बड़ी चुनावी सर्वे करने वाली एजेंसियां इंडिया टुडे, जिसे csds, डीआरएस आउटलाइन और फ्रंटलाइन सीएसडीएम अपने सर्वे में नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस यानी एनडीए को बड़ी पार्टी के रूप में दर्शाया था, लेकिन बहुमत बहुत दूर रखा था। शुरुआती दौर में ये ओपिनियन पोल लोकप्रिय हुए, लेकिन राजनीतिक दलों की आंखों में अटकने लगे। लिहाजा सभी दल सुर में सुर मिलाकर के इस पर प्रतिबंध लगाने की मांग करने लगे, जिस पर 1999 में चुनाव आयोग ने बाकायदा एक एग्जिट ऑर्डर के तहत ओपिनियन पोल और एग्जिट पोल पर बैन कर दिया, जिसके खिलाफ एक समाचार पत्र ने आयोग में इस आदेश को सुप्रीम कोर्ट के चुनौती भी दे दी। कोर्ट ने इस आदेश को निरस्त करते हुए कहा है कि आयोग के पास ऐसे ऑर्डर जारी करने की शक्ति नहीं है और किसी मसले पर सर्वदलीय सम्मति उसके खिलाफ कानूनी प्रतिबंध पर आधारित भी नहीं है। आपको बता दें कि कुछ फेरबदल के साथ ही फिर से शुरू हो गया एग्जिट पोल। 2019 में लोकसभा चुनाव में ठीक पहले एक बार फिर एग्जिट पोल को बैन लगाने की मांग उठी थी, जिस पर चुनाव आयोग ने कानून मंत्रालय के प्रतिबंध के संदर्भ में कानून में बदलाव करने के तुरंत बाद एक आदेश जारी कर संबंधित पत्र लिखा था। 2009 में कांग्रेस नीतू यूपीए सरकार में प्रतिद्वंदी कानून और उन्नीस सौ इक्यावन संविधान संशोधन किया गया था। संशोधित कानून के अनुसार चुनावी प्रक्रिया के दौरान जब तक अंतिम वोट नहीं पड़ जाता एग्जिट पोल नहीं दिखाया जा सकता है। इस कानून के अनुसार किसी भी माध्यम से कोई भी एग्जिट पोल के नतीजे को ऐसा नहीं किया जा सकता है और न ही प्रकाशित भी किया जा सकता है। एग्जिट पोल के बाद अब ओपिनियन पोल पर प्रतिबंध की तलवार भी लटकती हुई दिखी। आपको बता दें कि कुछ देशों में, दुनिया के कुछ देशों में लोकतांत्रिक देश का एग्जिट पोल को लेकर के अलग-अलग मत है। कुछ ऐसे सही और कुछ गलत ठहराते हैं। बेल्जियम, डेनमार्क, जर्मनी, आयरलैंड जैसे देशों में एग्जिट पोल करने की खुली छूट है, जबकि चीन, दक्षिण कोरिया, मैक्सिको में कुछ शर्तों के बाद एग्जिट पोल की इजाजत है। इस दलील पर दुनिया भर के विशेषज्ञों ने यह राय नहीं दी कि कुछ लोग इसे सिरे खारिज करने, करने में लगे थे, तो कुछ का मानना था कि मतदाताओं का असर पड़ने से प्रतिबंध लगाना ठीक नहीं होगा। इस पर प्रसिद्ध अर्थशास्त्री और फ्रांस के सीआरटीएस संस्था के मानस पतन ने एक व्यापक शोध किया था, learning from exit poll in sequential election, evidence from the policy experiment in India नाम से प्रकाशित 60 पेज में इस शोध में एग्जिट पोल के असर से मतदाताओं के व्यवहार में दिखे बदलाव की पड़ताल की गई थी। इसमें पाया गया था कि अंतिम घंटों के दौरान मतदान करने आए करीबन 20% मतदाताओं ने वोटिंग के शुरुआती क्रम में एग्जिट पोल में बढ़त लेने वाली पार्टियों के पक्ष में बहुमत किया। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर, नतीजों से पहले बीजेपी को झटका, मणिपुर में एनपीएफ ने सरकार से लिया समर्थन वापस। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव में वापसी की उम्मीद कर रही बीजेपी को पूर्वोत्तर से झटका लगा है। मणिपुर में बीजेपी के सरकार में शामिल हुई नगा पीपुल फ्रंट ने अपना समर्थन वापस ले लिया है। एनपीएफ ने देर शाम इसकी बैठक में यह घोषणा की है। एनपीएफ के प्रवक्ता अचुम्बो किकोन ने बताया है कि मणिपुर में के मुख्यालय में लंबी बैठक के बाद यह पार्टी ने फैसला लिया है। आपको बता दें कि उन्होंने एएनआई से बातचीत करते हुए कहा है कि एनपीएफ ने केंद्रीय मुख्यालय में पार्टी की लंबी बैठक हुई और हमने बीजेपी सरकार से समर्थन वापस लेने का फैसला किया है। मणिपुर में इस वक्त बीजेपी की सरकार है और बीजेपी के नेता एन बीरेन सिंह यहां के मुख्यमंत्री हैं। बता दें कि नगा पीपुल फ्रंट द्वारा समर्थन वापसी पर बीजेपी सरकार की सेहत पर कोई असर पड़ने वाला नहीं है। 60 सदस्यों वाली मणिपुर विधानसभा में बीजेपी के 29 विधायक हैं। सरकार को अब तक समर्थन दे रही पार्टियों के एनपीएफ के 4 विधायक, एलजेपी के 1 विधायक और एआईटीसी के 1 और एक निर्दलीय विधायक शामिल है। बीजेपी सरकार को अब तक 36 विधायकों का समर्थन हासिल था। एनपीएफ के द्वारा समर्थन वापसी के बावजूद बीजेपी के पास 32 विधायकों का समर्थन मौजूद रहेगा। इस तरीके से बीजेपी की सरकार की कोई खतरा नहीं है। आपको बता दें कि मणिपुर में हुए विधानसभा चुनाव में बीजेपी ने 21 सीटें जीती थी, लेकिन बाद में कांग्रेस 8 विधायक बीजेपी में शामिल हो गए थे। इस तरीके से बीजेपी का संख्या बढ़ गया था। आपको बता दें कि एनपीएफ ने आरोप लगाया है कि बीजेपी अपने सहयोगियों को तुच्छ समझती है। मणिपुर एनपीएफ के अध्यक्ष अवाला नेई ने बताया है कि बीजेपी राज्य में सत्ता में साझेदारी दलों के साथ सौतेले व्यवहार कर रही थी। उन्होंने कहा है कि सरकार गठन के बाद से ही बीजेपी ने कभी भी गठबंधन की मूल भावना का सम्मान नहीं किया। उन्होंने कहा है कि सरकार गठन के वक्त बीजेपी ने जो वादे किए थे उससे अब तक पूरा नहीं किया। बीजेपी के एनपीएफ ने इस आरोप को निराधार करा दिया है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है king maker Mayawati sugar mill मामले में जांच के घेरे में। जी हां दोस्तों, चुनाव के इस मौसम में त्रिशंकु लोकसभा की स्थिति बनी तो बसपा प्रमुख मायावती को एक किंग मेकर के तौर पर देखा जा रहा है। इसीलिए भाजपा विरोधी मोर्चे की संभाल तलाशने के लिए संयुक्त गठबंधन दल सब प्रमुख के प्रतिद्वंदी चंद्रबाबू नायडू ने मायावती और सपा प्रमुख अखिलेश यादव से मुलाकात की। वहीं दूसरी ओर सीबीआई कई करोड़ रुपए के शुगर मिल घोटाले में बसपा नेताओं के संलिप्तता की जांच में जुट गई है। सीबीआई की भ्रष्टाचार रोधी यूनिट की लखनऊ शाखा सरकारी चीनी मिल को औने पौने दाम में निजी कंपनी को बेचने के मामले में जांच कर रही है। मायावती के मुख्यमंत्री कार्यकाल के दौरान इस शुगर मिल को बेच दिया गया था। सूत्रों के अनुसार सीबीआई इस मामले में दस्तावेजी सबूत जुटा रही है और जल्द ही मायावती को इसमें शामिल कर सकती है और इनसे पूछताछ की जा सकती है। उत्तर प्रदेश सरकार के सचिव भगवान स्वरूप ने सीबीआई को 4 अप्रैल को पत्र लेकर के शुगर मिल मामले की तत्काल जांच करने की बात कही थी। राज्य सरकार ने 21 सरकारी शुगर मिल को बिक्री मामले में जांच के संतृप्त कर दिया है। सीबीआई ने 9 अप्रैल को दस्तावेज और इस मामले में 25 अप्रैल को तत्कालिक जांच के लिए मामला दर्ज किया गया था। आपको बता दें कि इस घोटाले में सीबीआई जांच दो भागों में बटी हुई है। एक निजी कंपनी द्वारा गलत दस्तावेज पेश कर कम दाम में शुगर मिल खरीदने पर केंद्रित होगी और वहीं दूसरी ओर UP state sugar corporation limited द्वारा 21 शुगर मिल को बिक्री प्रक्रिया में अपराधीन नियत पर यह जांच करेगी। दूसरी भाग में जांच के मायावती और उनके सहयोगियों सतीश चंद्र मिश्रा पर असर भी हो सकता है। मिश्रा मायावती के बहुत ही अहम बताए जाते हैं।